कोकीन बिय एक 2019 भारतिय हिंदी भाषा की क्राइम ड्रामा फिल्म है, जो आशिम अहलूवालिया द्वारा निर्देशित और अभे कुमार द्वारा लिखे थे। यह फैंटम फिल्म्स प्रोडक्शन प्राइवेट लिमिटेड के तहट संजय अहलूवालिया, अनुराग कश्यप और नितेश प्रिपलानी द्वारा निर्मित है। फिल्म में अरुनोदे सिंग, जायरा वसीम और टिसका चोपड़ा है। यह फिल्म 26 अगस्त 2019 को रिलीज हुई थी। कोकीन बिया साजित खान द्वारा निर्देशित 2019 की भारतिय कॉमेडी ड्रामा फिल्म है, जिसमें सुषान सिंग, राजपूर, टाइगर श्रॉप और जैकलीन फनान्डीज ने अभिने किया है। तो दोस्तों मेरा नाम, लीना, है, आलोक की दोस्त। और आप देख रहे हैं, आलोक सेन, यूट्यूब चैनल, फिल्म दो सबसे अच्छे दोस्तों की कहोनी बताती है जो अपने आप में सुपरस्टा हैं लेकिन अपने करियर में सफल होने के ही अपने निजी जीवन की 1. फिल्म को समीक्षिकों से मिश्रित समीक्षाय मिही लेकिन यह व्यावसाइक रूप से सफल रही 2. 3. एक फिल्म वर्ष 2023 में सेट की गई है, जहां मानपता ने चंद्रमा और मंगल का उपनिवेश किया है 2. प्रिस बावत लियूक स्कॉर्ट नामक एक महत्वा कांक्षी युवा अंतरिक्ष यात्री का प्रित्वी पर लोटने और हीरो बनने का सपना है 3. यह फिल्म सर्वनाश के बाद की प्रित्वी पर घटित होती है जहां मानप ने चंद्रमा और मंगल ग्रिल पर उपनिवेश स्थापित कर लिया है लेकिन अपने नए घरेलू ग्रेल पर जीवित रहने के लिए संघर्ष कर रहे हैं इस दुनिया में कोई नियम या कानूर नहीं है बस योगयतम की उत्तर जीविता है क्योंकि प्रकृती मनुश्य की रचनावों के खिलाफ अपना रास्ता अपनाती है कोकीन बिया फिल्म 2023 भारत में रिलीज कोकीन बिया अली अब्बास चपर द्वारा निर्देशित और आदित्य चोपड़ा द्वारा निर्मित एक आगामी बॉलिवुट फिल्म है इसमें मुख्य भूमिका में रंगवीर कपूर और दीपिका पादुकून यह फिल्म 30 अप्रेल 2021 को रिलीज होने वाली है यह फिल्म दुनिया भर के 1000 से ज़्यादा सिनेमा घरों में रिलीज होगी फिल्म का शीरशक सबसे पहले ट्विटर पर एक पोस्ट के माध्यम से सामने आया था जिसमें दीपिका पादुकून को उनके पीछे एक भालू के साथ दिख़या गया था अगले दिन यह बताया गया कि निर्देशक और निर्माता का नाम भी सामने आया था फिल्म की शूटिंग मुंबई, महराष्ट्रा में हुई थी पुने, महराष्ट्रा, गोवर, उदेपुर, राजस्थान और न्यू यॉर्क शहर तो वीडियो को लाइक करें और दोस्तों को शेर करें और अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मैं आपको सुझाव दूनगा कि आप हमारे आलोक सेन यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें